क्या आपके मोबाइल का Camera बिल्कुल लो क्वालिटी का है? जब आप अपने मोबाइल से फोटो खींचते हैं तो क्या आपके फोटो का बैकग्राउंड सही से ब्लर नहीं हो पाता है? ओके, तो फिर टेंशन ना लीजिए, क्योंकि आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको दो ऐसा Camera app बताऊंगा जिसको अगर आप अपने फोन के अंदर डाउनलोड कर लेते हैं तो उसके बाद आपके मोबाइल का जो नॉर्मल Camera होगा जिसका क्वालिटी बिल्कुल खराब है वो बिल्कुल DSLR जैसा हो जाएगा। अगर आप इन ऐप को डाउनलोड कर लेते हैं तो उसके बाद आपके फोन में ऐसा फोटो आएगा कि कोई भी बंदा अगर देखेगा आपके फोटो को तो वह एक बार आपसे जरूर पूछेगा कि भाई तूने DSLR से फोटो खींचा है या फिर मोबाइल से ही खींचा है। वो एक बार जरूर कंफ्यूज होकर ये सवाल आपसे पूछेगा। अगर आपकी मोबाइल का Camera क्वालिटी बिल्कुल खराब है ना तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना, क्योंकि मैं आपको इस वीडियो के अंदर दो ऐसा ऐप बताऊंगा जिसे अगर आप डाउनलोड कर लेते हैं, दोनों में से किसी भी एक ऐप को अगर आप डाउनलोड कर लेते हैं तो आपके मोबाइल का जो Camera होगा वो बिल्कुल DSLR जैसा हो जाएगा। तो यहां पर मैं ज्यादा इधर उधर की बातें नहीं करूंगा, चलिए सीधा पॉइंट पे आते हैं, वीडियो को सबसे पहले शुरू करते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाने के लिए आपको एक काम हमेशा करना होता है। सबसे पहले आपको इस वीडियो को लाइक करना होगा। अगर आपने लाइक नहीं किया है तो इस लाइक के बटन पर क्लिक करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और अगर आपने अभी तक Techno Champion चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ इस घंटे वाले ऑप्शन पर क्लिक करके ऑल पे सेलेक्ट कर दीजिएगा। ओके, इतना काम करने के बाद आप मुझे नीचे आकर कॉमेंट करके बताना कि इन दोनों में से किस ऐप को आप ज्यादा पसंद करते हैं, आप वो मुझे नीचे कॉमेंट करके जरूर बताना। Okay, number one, Fabby selfie art camera. जैसा कि आप देख सकते हैं इस ऐप का जो लिंक है मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहां से इसे डाउनलोड कर लेना। ये जो ऐप है बहुत ही कमाल का है, इससे इतना कमाल का फोटो आता है कि कोई भी बंदा देखकर आपके फोटो को यह कहेगा कि भाई तू DSLR से फोटो क्लिक कर रहा है। जी हाँ, कमाल का फोटो आता है इस ऐप से। चलिए यहाँ पर इस ऐप को ओपन करते हैं। जैसे ही आप इस ऐप को डाउनलोड कर लेंगे तो कुछ इस तरह से इसे ओपन करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से इसका इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको कंटिन्यू विदाउट साइनिंग का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आप नॉर्मल Camera की तरह ही फोटो को क्लिक कर सकते हैं। जस्ट आपको इस बटन पे क्लिक करना है, उसके बाद आपका फोटो क्लिक हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना खुद का फोटो एक क्लिक कर लेता हूं और आपको दिखाता हूं कि इस ऐप से फोटो क्लिक करने के बाद मेरे फोटो का जो बैकग्राउंड है वो किस तरह से ब्लर हो जाता है और मेरे फोटो का जो क्वालिटी है वो कितना कमाल का आता है, आप खुद देखकर चौंक जाओगे। तो चलिए यहां पर मैं अपना खुद का फोटो एक क्लिक कर लेता हूं। तो ये देख सकते हैं यहाँ पर मैंने जो है फोटो को क्लिक कर लिया है। जैसे ही मैंने फोटो को क्लिक किया तो उसके बाद यहाँ पर आपको ब्लर का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप ब्लर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो फोटो का बैकग्राउंड है वो पूरी तरह से ब्लर हो चुका है, पीछे के जितने भी चीजें हैं वो ब्लर हो चुकी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। दोस्तों ये जो ऐप है काफी कमाल का है, यहाँ पर आप बहुत तरह से जो है ब्लर कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा का पूरा यहाँ पर ब्लर हो चुका है।
दोस्तों इस ऐप को आप जरूर ट्राई करना। अगर आपके मोबाइल का Camera बिल्कुल लो क्वालिटी का है तो आपको यह ऐप एक बार जरूर से ट्राई करना चाहिए। इसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से इसे डाउनलोड कर लेना। Number two B six twelve, जैसा कि आप देख सकते हैं इस ऐप को आपको डाउनलोड करना होगा। इसका लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों ये जो Camera ऐप है इसके अंदर आपको काफी सारे फीचर्स मिल जाएंगे जिससे आप बहुत ही अच्छे क्वालिटी का फोटो क्लिक कर सकते हैं। आपकी फोटो का जो बैकग्राउंड होगा वो परफेक्ट तरीके से जो है ब्लर हो जाएगा। आपके फोटो का जो क्वालिटी होगा वो बहुत ही ज्यादा कमाल का आएगा, बहुत ज्यादा ऑसम आएगा। जस्ट आपको इस ऐप को डाउनलोड करने के बाद कुछ इस तरह से ओपन करना है। उसके बाद एग्री एंड स्टार्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको परमिशन देना है तो कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ पर आपको अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना है, then फिर से क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर Camera ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। सिंपल आप इस बटन पे क्लिक करके फोटो को क्लिक कर सकते हैं। लेकिन इस ऐप के अंदर आपको बहुत सारे फीचर मिल जाते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं ब्यूटी है, एडवांस है, मेकअप है। तो यहां पर आपको बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं जो आपको नॉर्मल कैमरे के अंदर देखने को नहीं मिलते हैं। अगर आपके नॉर्मल Camera से फोटो बढ़िया नहीं आता है, आपके फोटो का जो क्वालिटी है वो बहुत ही खराब आता है, तो आप इस ऐप से फोटो जरूर क्लिक करना। चलिए यहां पर मैं आपको अपना खुद का एक फोटो क्लिक करके आपको दिखा देता हूं कि इस ऐप से कितना कमाल का फोटो क्लिक होता है। जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं मैंने फोटो को क्लिक कर लिया है। तो कुछ इस तरह से आप भी अपना फोटो को क्लिक कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहां पर आपको एडिट का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको ढेरों सारे जो है ऑप्शन मिल जाएंगे, फीचर्स मिल जाएंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं अगर आप अपने फोटो के अंदर डीएसएलआर वाला लुक चाहते हैं, अगर आपके फोटो का बैकग्राउंड बिल्कुल डीएसएलआर जैसे ब्लर हो जाए तो यहां पर आपको डीएसएलआर का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहां पर आप इस तरह से इसे इंक्रीज कर देंगे तो आपके फोन का जो आपके फोटो का जो बैकग्राउंड होगा वो पूरी तरह से यहां पर ब्लर हो जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों यहां पर आपको काफी सारे फीचर्स मिल जाते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया। तो इन सभी फीचर्स को आप खुद से ही ट्राई कर सकते हैं अपने फोटो पर, जिस तरह से आपको चाहिए होगा। उसके बाद दोस्तों यहां पर आप सेव के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो आपका जो फोटो होगा वो सेव हो जाएगा। तो दोस्तों इन दोनों Apps को आप यूज कर सकते हैं। अगर आपके मोबाइल का Camera बिल्कुल लो क्वालिटी का है तो आप इन दोनों Apps को यूज करके आप अपने घिसे पिटे कैमरे को जो है बिल्कुल DSLR Camera जैसा बना सकते हैं। तो आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज यार इस वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Good bye, take care and bye bye.